CAA और एनआरसी को लेकर अब बीजेपी के घर में ही बगावत देखने को मिल रही है। विधायक नारायण त्रिपाठी के बाद अब एक और भाजपा नेता ने इसका विरोध किया है। वहीं अब विपक्षी कांग्रेस बीजेपी की इस अंदरूनी फूट का पूरा फायदा उठाने में जुटी हुई है। देखिए इस रिपोर्ट में। CAA और एनआरसी के समर्थन में एक तरफ बीजेपी जहां राष्ट्रव्यापी अभियान छेड़े हुई है, वहीं दूसरी तरफ मध्य प्रदेश में पार्टी के अंदर से ही इस कानून के विरोध में मुखर होते स्वर थमने का नाम नहीं ले रहे हैं। प्रदेश में अब तक सैकड़ों मुस्लिम समाज के कार्यकर्ता पार्टी से इस्तीफा दे चुके हैं। वहीं अब मैहर से भाजपा विधायक नारायण त्रिपाठी के बाद भाजपा नेता अजीत बौरासी ने भी CAA और एनआरसी के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। बौरासी ने पार्टी लाइन का विरोध करते हुए फेसबुक पर CAA एनआरसी को मुस्लिमों के साथ आरक्षित वर्गों के लिए भी हानिकारक बताया है। वहीं भाजपा में मचे इस अंदरूनी घमासान को कांग्रेस भुनाने में लग गई है। प्रदेश कांग्रेस प्रवक्ता नीलाभ शुक्ला ने भाजपा नेता अजीत बौरासी का समर्थन करते हुए उनकी तारीफ में खूब कसीदे पड़े।
भाजपा के नेता अजीत बोरासी जी ने अपनी फेसबुक वॉल पर नागरिकता संशोधन कानून का विरोध किया है। उन्होंने यह कहा है कि यह कानून मुस्लिमों के साथ साथ अन्य आरक्षित वर्गों के लिए भी हानिकारक है। साथ ही यह भी कहा है कि मैं कोई भेड़ नहीं जो गलत के पीछे चलता रहूं। निश्चित रूप से बधाई के पात्र अजीत बोरासी जी, जिन्होंने पार्टी हित से पहले देश हित को सर्वोपरि रखा। उन्होंने अपनी अंतरात्मा की आवाज़ सुनी और सही को सही और गलत को गलत कहने का साहस किया। सबसे पहले मैं भाजपा के अन्य नेताओं से भी यही आग्रह करूंगा कि वो भी अपने अंतरात्मा की आवाज़ सुने और सही को सही और गलत को गलत कहने का साहस रखें और फसाद कराने वाले इस कानून का विरोध करने और सड़कों पर आएं।
कुल मिलाकर नागरिकता संशोधन कानून को लेकर बीजेपी के सामने दोहरी चुनौती खड़ी होती दिख रही है। एक तरफ उसे विपक्ष की आक्रामकता से जूझना है, तो वहीं दूसरी ओर पार्टी के अंदर बगावत थामने की भी चुनौती है। Bureau report, MP news, Indore.